आपकी जो पोइम है goodbye party for miss Pushpa written by nissim Ezekiel. इसमें उन्होंने क्या बताया है कि कैसे जो इंडियन टोन है इंग्लिश लैंग्वेज को लेकर वो कैसे यूज़ करते हैं इंग्लिश लैंग्वेज, इंग्लिश को लेकर कैसे जो मिसकंसेप्शंस है, क्या क्या हम आ, किस अंडरस्टैंडिंग से बोलते हैं, किस टोन में बोलते हैं, किस एक्यूरेसी से बोलते हैं और इंग्लिश लैंग्वेज को हम क्या समझते हैं, उसके बारे में ये सारी पोइम है। It's a hilarious poem with Indian sentiment and expression. He was a prominent figure among post-colonial literature and he has shown Indian way of speaking English with pitch perfect accuracy. इसमें क्या है कि जो nissim Ezekiel है उन्होंने बड़े क्लोजली ऑब्जर्व किया है, बहुत नोटिस किया है कि इंडियंस जो हैं वो किस तरह से इंग्लिश लैंग्वेज को लेते हैं, कि एक वर्ड का वो जिस तरह से वो सोचते हैं कि हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे और किस तरह से कर देते हैं और उसका मतलब ही कुछ और बन जाता है, उसके बारे में ये सारी पोएम है। It's capturing the nuances in a familiar and Indian tone of language every Indian can identify. It's it's a father figure. Actually, he is a father figure to advance modern poetry in India. It's a harmless humor and it's written by Nissim Ezekiel. बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने बताया है कि कैसे जो इंडियंस हैं वो किस तरह से यूज़ करते हैं इंडियन लैंग्वेज का, जो जो इंग्लिश लैंग्वेज है उसका कैसे प्रेजेंट प्रोग्रेसिव में यूज़ करते हैं। सिंपल प्रेजेंट टेंस यूज़ करने के बजाय उनको होता है कि हमेशा प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस ही यूज़ किया जाए। बड़े अजीब सा किसी भी वर्ड का मतलब अजीब ही बन जाता है, कुछ जो कहना चाहते हैं वो कुछ और है और जो कह रहे हैं वो कुछ और है। तो सब जो उसकी कॉन्ट्राडिक्शंस हैं वो सब हमें क्लियर यहाँ इस पोएम में देखने को मिलते हैं।